तो भैया जानेंगे इस वीडियो में neeri syrup के बारे में, जानेंगे इसकी यूज के बारे में, इसकी डोज के बारे में, कैसे काम करती है, कौन से इंग्रेडिएंट के साथ आती है, किस टाइप की सिरप होती है, डॉक्टर क्यों देते हैं, बच्चों में कितनी देनी चाहिए, बड़ा व्यक्ति इसकी डोज कितनी देता है, सब कुछ जान लेंगे, वीडियो पूरा देखिएगा। तो दोस्तों नीरी बहुत बड़ा नाम है, neeri N double E R I neeri Aimil company का प्रोडक्ट आता है। देखिए एमिल जो कंपनी ना, ये आयुर्वेदिक प्रोडक्ट बनाती है, हर्बल प्रोडक्ट बनाती है। इसके अंदर दोस्तों 19 तरह के इंग्रेडिएंट, हर्बल इंग्रेडिएंट आते हैं जो प्रकृति से एक्सट्रैक्ट करके निकाले गए हैं। तो उनके बारे में तो नहीं जानेंगे भाई कौन कौन से आते हैं, बहुत बड़ा टॉपिक हो जाएगा, वो कि, ए, किसी और वीडियो में जानेंगे। अभी बात करेंगे इसकी यूज और डोज के बारे में। तो करीब करीब दोस्तों दो पैकिंग में मिलती है, सौ एम एल और दो सौ एम एल। दो सौ एम एल की प्राइस की बात करूँ तो करीब करीब दो सौ अस्सी रुपये के आसपास मिल जाएगी। तो ये आयुर्वेदिक है, हर्बल है, सेल्फ यूज भी कर सकते हैं, डॉक्टर की सलाह से भी कर सकते हैं। लेकिन डॉक्टर की सलाह से अगर आप करोगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा और सही तरीके से ये काम करेंगे। तो समझते हैं। तो दोस्तों पहली प्रॉब्लम में काम आती है किडनी स्टोन में। अगर किडनी के अंदर प्रॉब्लम है, स्टोन बन रहे हैं, या किडनी के अंदर जो पीएच वैल्यू है वो कम है, यानी जो यूरिन जब किडनी से फिल्टर होकर आता है उसकी पीएच लेवल में कमी है, वो कम है, तो वहाँ पर इन्फेक्शन होने के चांस भी बढ़ जाते हैं, जिसको हम कहते हैं यूटीआई इन्फेक्शन। तो यूटीआई इन्फेक्शन में और किडनी स्टोन में काम आती है। स्टोन को आगे बढ़ने से रोकती है और पीएच वैल्यू को बढ़ाकर काम करती है। यानी जब किडनी के अंदर जो छोटे छोटे स्टोन बनते हैं उसको प्रिवेंट भी करती है, उसको काटने का काम भी करती है। तो किसी भाई बहन को अगर किडनी की प्रॉब्लम है तो डॉक्टर की सलाह से इसका यूज़ कर सकता है। और काफ़ी ज़्यादा डॉक्टर किडनी की प्रॉब्लम में किडनी फंक्शन को सुधार करने के लिए, उसको ठीक करने के लिए भी देते हैं। दूसरा दोस्तों यूटीआई इन्फेक्शन, जो कि आजकल खूब चल रहा है, गर्मियों में बहुत ज़्यादा यूटीआई इन्फेक्शन होता है। तो यूटीआई इन्फेक्शन में पानी खूब पीना चाहिए और अच्छे सिट्रेट वाली चीज़ें खानी चाहिए जिसके अंदर विटामिन सी होता है, जैसे कि मौसमी हो गया, संतरा हो गया, कीनो हो गया, जिसके अंदर विटामिन सी ज़्यादा होता है ना, खट्टी चीज़ वाला नींबू पानी हो गया, तो वो ज़्यादा खानी चाहिए जिसके अंदर सिट्रिक एसिड ज़्यादा होता है, जिससे कि आपको एक तो स्टोन कम बनेंगे और एक आपकी पीएच वैल्यू अच्छी रहेगी। तो पेशाब की जो गुणवत्ता होती है ना उसको ये ठीक करता है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन में भी काम करता है। UTI infection, urinary tract infection में भी काम करता है, बैक्टीरिया को मारकर काम करता है, इन्फेक्शन होने से दूर रखता है। तो यूटीआई इन्फेक्शन में और किडनी स्टोन में चलती है। अब बात करते हैं भाई इसकी क्या डोज होती है। तो ये बच्चों में भी चलती है। तो बच्चों में जो डोज होगी ना वो एक चम्मच दिन में दो से तीन बार होगी, यानी पाँच चम्मच दिन में दो से तीन बार होगी। और बड़ा व्यक्ति अगर इसका यूज कर रहा है तो एक से लेकर दो चम्मच यानी दस एम एल दिन में दो से तीन बार होगी। तो पर डे तीस एम एल हो सकती है बड़ा व्यक्ति, और बच्चा हो सकता है वो पर डे दस से पंद्रह एम एल ले सकता है। और डॉक्टर के अकॉर्डिंग लेना चाहिए, उन्होंने किस तरह से बताया। बात करते हैं साइड इफेक्ट। तो कोई तरह कोई भी साइड इफेक्ट नहीं करती है, आयुर्वेदिक चीज़ है, आप डॉक्टरी सलाह से ले सकते हैं। तो दोस्तों संपूर्ण रिव्यू था neeri syrup के बारे में। यहाँ से वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।